नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे Divya Gharelu Upchar यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस धरती पर न जाने लाखों की संख्या में वनस्पति मौजूद हैं जो कि हमारे आसपास मिलते रहता है और इसका अस्तित्व आज से ही नहीं बल्कि हजारों साल पहले से है। और दोस्तों, ये सभी वनस्पतियां हजारों साल पहले इतने कारगर और शक्तिशाली थे और आज भी उतने कारगर और शक्तिशाली हैं। आज के इस वीडियो में जो आप यह वनस्पति देख रहे हैं यह है Arbi. इसके पत्ते बहुत बहुत बड़े होने के साथ साथ ज़्यादातर नदी नालों के किनारे, तालाब के किनारे, सड़कों के आसपास ठंडी इलाकों में पाया जाता है। कई जगहों पर लोग इसकी खेती भी करते हैं। इसके पत्तों का पकौड़ा और भजिया बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। दोस्तों, इस वनस्पति की कई अन्य नाम भी हैं। इसे हिंदी में Arbi कहते हैं तो गुजराती में अलवी, तो बंगाली में काचू कहते हैं और इस वनस्पति को बिहार में Arbi कहते हैं। दोस्तों, यह वनस्पति नेपाल में भी होता है तो इसे नेपाल में करकल्लू कहते हैं। तो दोस्तों, आप इस Arbi के पत्तों को ध्यानपूर्वक देख लीजिए, पहचान लीजिए, जान लीजिए। अगर आप और नाम से भी जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख डालिएगा। दोस्तों, यह कई प्रकार के पोषक तत्वों से भरपूर होता है। इसके अंदर protein, calcium, fibre, vitamin C, vitamin E, vitamin B और विटामिन के भी होता है। साथ ही इसके अंदर आयरन भी होता है। इस वनस्पति के कई सारे दिव्य और चमत्कारिक फायदे हैं, जिसे कि लोग ऐसा मानते हैं कि सिर्फ और सिर्फ इसके कंद का सब्जी बनता है या इसके पत्तियों का भी प्रयोग करके पकौड़ा भी बनाया जाता है, इसकी भजिया भी बनाई जाती है। लेकिन दोस्तों, इसके बहुत सारे अन्य और भी फायदे हैं। आप इस वनस्पति के सहारे घाव अगर हो गया है और ठीक नहीं हो रहा है तो आप उसे भी ठीक कर सकते हो। कान के दर्द को ठीक कर सकते हो। इसके साथ साथ अगर आपको बिच्छू डंक मार देता है, ततैया काट लेता है या हाड़ा बिरनी काट लेता है तो उसे भी आप ठीक कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों, जोड़ों का दर्द हो, घुटनों का दर्द हो, कमर दर्द हो या कैसा भी दर्द हो, उसे आप ठीक कर सकते हो। साथ ही साथ यह शारीरिक कमजोरी को दूर करने की भी क्षमता रखता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आज इसी के बारे में पूरी जानकारी आप सभी को देने वाला हूं। तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें और वीडियो पसंद आए तो अभी एक लाइक और एक कमेंट कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं डेली हेल्थ से जुड़ी जानकारियां लेकर आते रहता हूं।
तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, अगर आपके कान में दर्द है तो आप उसे कैसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, इसके ताज़े पत्तियों को आप तोड़ लीजिए और इसे आप पीस लीजिए और पीसने के बाद इसके रस को आप बाहर निकाल लीजिए और एक से दो बूंद कान में टपकाइए। कान का दर्द कुछ ही दिनों में बिल्कुल ठीक हो जाता है। यदि आपको घाव हो गया है, जल्दी नहीं भर रहा है, तो आप इस अरबी के पत्तियों का इस्तेमाल करके आप घाव को ठीक कर सकते हैं। आप क्या करें कि इस अरबी की कोमल पत्तियों को तोड़ लें और इसे अच्छी तरह से सिलवट पर खरड़ लीजिए। पीसने के बाद जहां भी आपको घाव हुआ है उस स्थान पर इस लेप को लगाइए, इससे आपका घाव बहुत जल्द भर जाएगा। इसके साथ ही अगर आपको बिच्छू ने काट लिया है, हाड़ा बिरनी ने काट लिया है, तो दोस्तों आप इसके ताज़े पत्तियों का रस निकालकर वहां पर लगाएं। बिच्छू का जहर कुछ ही घंटों में उतर जाता है और दर्द से बिल्कुल राहत मिलती है। इसके साथ ही दोस्तों, अगर आप इस arbi ki sabji बनाकर खाते हैं तो जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, गठिया, साइटिका से बिल्कुल राहत मिलती है। दोस्तों, इसके अलावा इस अरबी के पत्तों के और बहुत सारे उपयोग हैं यानी फ़ायदे हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए जानकारी को लेकर। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।